हेलो एब्रीबन वेलकम टू कोपीत अंजली आज जो रेस्पी आप सब के साथ में शेयर करने जा रही हो उसका नाम है छोले समोसा चार्ट तो चलिए सबसे पहले चोले बनाते हैं चोले बनाने के लिए सबसे पहले पैन में ओयल डाला है और ओयल को गरम होने देंगे उसके भाद जीरा डालेंगे देज पत्ता ड्राई रेड चिली ब्लैक काडेमम, क्रीन काडेमम, सिनिमम स्टीक और लॉंग है डालने के बाद अब इसको क्राइकल होने देंगे और जब ये क्राइकल हो जाए तो ये एक प्याज और दो तीन टामाटर की मैंने प्यूरी बना कर रखा हुआ है पहले से ही इसको डाल देंगे और एक दो मिनट तक इसको चलाते हुए कुक कर लेंगे एक दो मिनट होने के बाद जो है अब ये जिंजर का पेस्ट गार्लिक का पेस्ट जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालने के बाद अब हम इसको ड्राई होने तक पका लेंगे ये मसाला जो है अब ड्राई हो चुका है अब हम इसमें ये धनिया पॉडर डालेंगे फिर ये जीरा पॉडर डालेंगे ये ब्लैक पेपर लाल मिर्च पॉडर हल्दी नमक डालेंगे स्वादी के अनुसर सबको डालने के बाद इसको फिर से एक दो मिनट तक मसालों को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका ओयल जो है वो सेप्रेट ना हो जाए ओयल सेप्रेट हो रहा है अब हम इसमें ये कस्मेरी लाल मिर्च डालेंगे इससे कलर अच्छा आता है और ये कसूरी मेथी है इसको अपने हाथों पर अच्छे से मसल करके डालिए जब मसालों का फैट सेप्रेट होने लगे तब अब हम इसमें ये बॉइल क्या हुआ छोले डालेंगे ये चोले को मैंने रात बर भीगो कर रखा था और उसके बाद कुकर में डालने के बाद दोतीन सिटी लगा कर इसको बॉइल कर लिया था छोले डालने के बाद अब हम पानी अप उसी साब से डालिए यदि आप चाड बना रहे हैं तो पानी कम डालिए और अगर आप इसको राइस या रोटी के साथ छोले खाना चाहते हैं तो पानी जादा डालिए पानी डालने के बाद इसको 4-5 मिनट तक बॉइल कर लिजिए और फिर एक दाना लेकर अब चेक कर लिजिए कि पका है के ने ये देखिए छोले जो है बन करके त्यार हो गी है अब हम इसको धनिया पत्ती से गार्निस कर लेंगे और ये छोले तयार है छोले बनने के बाद से पाल गली बना रख लिदी आप इसका रिष्पी मेरे चैनल पर देख सकते हैं समशा डालने के बाद मीठा दही डालेंगे मीठा फेटा हुआ दही है ये दही डालने के 15 Kelvin के बाद ये इमली की चटनी है इसको डाल देंगे पाद ये धनिया मिन्ट की चटनी है इसको भी और इसके बाद यह कटा हुआ बारिक कटा हुआ प्याज है प्याज को डालेंगे प्याज डालने के बाद यह चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे फिर भूना हुआ जीरा है इसमें धन्या पत्ति डालेंगे धन्यापत्ती डालने के बाद जो है यह नाइलून सेव है इसको डालेंगे और नाइलून सेव डालने के बाद जो है यह हमारा छोले समोसा चार्ट जो है बन करके तयार हो गया है